बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear students, fill in the boxes, खाली बॉक्सेस पुर कीजिए विथ प्रॉपर लेटर्स, मुनासिब हुरूफ से, मुनासिब हुरूफ से खाली बॉक्सेस पुर कीजिए। So as to find various characters, मुख्तलिफ कैरेक्टर्स, मुख्तलिफ किरदार तलाश करने के लिए। इन द स्टोरी, स्टोरी में, कहानी में, बाय देयर स्पेशलिटीज़, उनकी खसूसियात के मुताबिक। One is done for you, एक आपको करके दिखाया गया है। कहानी में मुख्तलिफ किरदार उनकी खसूसियात के मुताबिक तलाश करने के लिए मुनासिब हुरूफ से खाने मुकम्मल कीजिए। डियर स्टूडेंट्स, ए है नंबरदार, नंबरदार। बी है teacher, T E A C T E A C H E R, teacher. C है तहसीलदार, तह T E H S I L D A R, tehsildar. D है head mistress, H E A D head M I S T R E S S, head mistress. E है father, F A T H E R, father. F है neighbour, N E I I G H B O U R, neighbour. Dear students, लेकिन आपको क्लीन एंड नीट लिखना है, बॉक्स के बिल्कुल अंदर लिखना है। Letter should not be touched to the to box, the line of the box. Dear students, आपको खुशखत लिखना है बॉक्स के बिल्कुल अंदर। इस बात का हमेशा ख्याल रखें, जहां भी आपको बॉक्सेस में लिखने, लिखना पड़े तो बॉक्सेस को टच नहीं होना चाहिए, ऐसे लिखने की हमारी कोशिश हो।
Glance through the story again, कहानी दोबारा पढ़िए। एंड डिस्क्राइब भोली's कैरेक्टर, और भोली के कैरेक्टर को बयान कीजिए। Before and after her meeting with the teacher, teacher से, टीचर से भोली का मिलने से पहले का कैरेक्टर और बाद का कैरेक्टर, इस तरह आपको उसका कैरेक्टर बयान करना है। कंप्लीट द टेबल, टेबल मुकम्मल कीजिए। And then write two paragraph, दो पैराग्राफ लिखिए। डिस्क्राइबिंग द चेंज, तब, तब्दीली बयान करते हुए सीन इन हर कैरेक्टर, जो तब्दीली भोली के कैरेक्टर में देखी गई उस पर दो पैराग्राफ लिखिए। One is done for you, एक आपके लिए करके दिखाया गया है। कहानी दोबारा पढ़िए। मुअल्लिमा से मुलाकात होने से कबल और मुलाकात होने के बाद भोली की शख्सियत को बयान कीजिए। ज़ैल के जुदुल मुकम्मल कीजिए। भोली के किरदार में होने वाली तब्दीलियों को बयान करने वाले दो पैराग्राफ लिखिए। डियर स्टूडेंट्स, बिफोर आफ्टर ये उसके कैरेक्टर्स है। She was called simpleton, उसे, उसे अहमक कहा जाता था, बुद्धू कहा जाता था, एड़ी कहा जाता था। Children made fun of her, बच्चे उसका मजाक बनाते थे। एंड मिमिक्ड हर, और उसकी नकल किया करते थे। आफ्टर she became confident, पहले वो सिंपलटन थी और उसके टीचर के मिलने के बाद में, टीचर के साथ रहने के बाद में, टीचर से मुलाकात के बाद वो कॉन्फिडेंट बन गई। कॉन्फिडेंट यानी बेबाक, बाएतमाद, मोतकिद। She became confident, वो बेबाक बन गई। And was able to utter her name, और अपना नाम बोलने लग गई, उसे अपना नाम सही बोलकर आ गया, ये उसमें तब्दीली आई। Before she hesitated talking to anyone, पहले वो किसी से भी बातचीत करने में हिचकिचाती थी, तज़ब्ज़ुब करती थी, डरती थी। After she became unhesitant to say boldly what is right and what is wrong, बाद में सही और गलत डटकर बताने के लिए वो निडर बन गई। Before she was unable to take her own decisions, पहले वो अपने फैसले खुद नहीं ले पाती थी। After due to the guidance of the teacher she was able to take her own decisions, बाद में टीचर के गाइडेंस की वजह से वो अपने फैसले खुद लेने लगी।
Before she was called a dumb cow, पहले उसे गूंगी गाय कहा जाता था। After she became an aggressive tigress, बाद में वो एक जारहाना, एक खतरनाक शेरनी बन गई। Before she was neither smart nor intelligent, पहले वो ना तो खूबसूरत थी न ज़हीन। After she totally changed herself by getting education, बाद में तालीम हासिल करके उसने अपने आप को मुकम्मल तौर पर बदल लिया था। Five, find the synonyms, हमानी अल्फाज तलाश कीजिए। फ्रॉम the story, story से, कहानी में से। फॉर the following words, दर्ज ज़ैल अल्फाजों के, कहानी में दर्ज ज़ैल अल्फाजों के हमानी अल्फाज तलाश कीजिए। ह्यूमिलिएट, जलील करना, बेइज्जत करना। रिपेयर, दुरुस्त करना, मरम्मत करना। अट्रैक्टेड, गुरविदा होना, दिल फरेब होना, मुतवज्जो होना। श्योरली, यकीनन। फॉर्चुनेट, खुशकिस्मत, खुशनसीब। कंटेंटमेंट, इत्मीनान, किनात, इत्मीनान, मुतमईन होना। Humiliate means disgrace, repair means reconstruct, attracted means fascinated, surely means certainly, fortunate means lucky, contentment, contentment means gratification. The story focuses, ये कहानी तवज्जो मरकूज़ करती है, रोशनी डालती है ऑन सम सोशल प्रॉब्लम्स, कुछ समाजी मसाइल पर, एंड इविल प्रैक्टिसेस, नुकसानदा रिवायतों पर, बुरे आमालों पर, that are prevailing, जो छाते जा रहे हैं, राइज होते जा रहे हैं, इन the society, समाज में। ये कहानी समाज में होने वाले कुछ समाजी मसाइल और नुकसानदा रिवायतों पर तवज्जो मरकूज़ करती है। रीड, पढ़िए। रीड the text carefully, इस सबक को बगौर पढ़िए, इस सबक का बगौर मुताला कीजिए। एंड मेक अ लिस्ट, और फहरिस्त तैयार कीजिए। ऑफ ऑल सोशल प्रॉब्लम्स, तमाम समाजी मसाइल की फहरिस्त तैयार कीजिए। एंड एविल प्रैक्टिसेस, और, और नुकसानदा रिवायतों की।
इस सबक को बगौर पढ़िए और इसमें से समाजी मसाइल और नुकसानदा रिवायतों की फहरिस्त बनाइए। डिस्कस, बातचीत कीजिए, बहस कीजिए इन द क्लास, क्लास में। टू फाइंड, तलाश करने, सम सॉल्यूशंस, कुछ हल तलाश करने के लिए, टू these problems, इन मसाइल का, इन मसाइल को हल करने के मौजू पर क्लास में बहस कीजिए। One is done for you, आपके लिए एक करके दिखाया गया है। सोशल प्रॉब्लम्स, समाजी मसाइल एंड इविल प्रैक्टिसेस और नुकसानदा रिवायतें, नुकसानदा आदतें। प्रोबेबल सॉल्यूशंस, मुमकिना हल, मुमकिना इलाज। One, discrimination. Dear students, are you listening to me carefully? Discrimination means तफरीक, इम्तियाज़, फ़र्क। Discrimination between a boy child and a girl child, लड़का बच्चा और बच्ची के दरमियान तफरीक, ये it is a social problem, it is a social problem and evil practice. Probable solution, both must be treated equal at family, school and social levels. दोनों के साथ अपनी फैमिली में, स्कूल में और समाज में दोनों के साथ यकसां सलूक होना चाहिए। दोनों के साथ फैमिली में, स्कूल में और समाज में यकसां सलूक होना चाहिए, ये उसका सॉल्यूशन है। एसपी, सोशल प्रॉब्लम, समाजी मसला। समाजी मसला है गर्ल एजुकेशन, तालीम निस्वां, औरतों की तालीम। इसका पीएस प्रोबेबल सॉल्यूशन है। प्रोबेबल सॉल्यूशन मुमकिन हल, मुमकिन इलाज। गर्ल एजुकेशन सोशल प्रॉब्लम है, इसका प्रोबेबल सॉल्यूशन है education should be given to girls to understand their rights. लड़कियों को अपने हुकूक समझने के लिए तालीम दी जानी चाहिए। सोशल प्रॉब्लम डाउरी, डाउरी यानी जहेज़। Dowry is a big problem in the society. Probable solution, we should be against dowry. हमने हमेशा डाउरी के ख़िलाफ़ होना चाहिए। We should neither take nor give, न डाउरी हमने न जहेज़ लेना चाहिए और ना ही जहेज़ देना चाहिए।
Social problem marriage with an old person only for money सिर्फ दौलत के लिए, पैसे के लिए बूढ़े शख्स के साथ शादी करना। Probable solution girls should oppose such marriage लड़कियों ने ऐसे मैरिज की मुखालफत करना चाहिए। English workshop one complete मुकम्मल कीजिए। The following sentences दर्ज ज़ैल जुमले यूजिंग इस्तेमाल करते हुए the words अल्फाज given in the brackets brackets में दिए हुए अल्फाजों की मदद से दर्ज ज़ैल जुमले मुकम्मल कीजिए। Contemplating, humiliate, scurried, disfigured, envious, contemptible, matted, startled. इन अल्फाजों का मुनासिब इस्तेमाल करते हुए दर्ज ज़ैल जुमले मुकम्मल कीजिए। A. After the accident Juhi's face was disfigured. हादसे के बाद, एक्सीडेंट के बाद जूही का चेहरा बदनुमा हो गया था। डिसफिगर्ड यानी मुतासिर हो गया। डिसफिगर्ड यानी मुतासिर, बदनुमा, बदसूरत, ख़राब। डिसफिगर्ड यानी ख़राब हो गया। B. It took a long time to straighten the matted bundle of wool. फैले हुए, बिखरे हुए ऊन के बंडल को सीधा करने में काफ़ी वक्त लग गया। मैटेड यानी उलझा हुआ, बिखरा हुआ, तितर बितर। C. After class students scurried out of their lunch break. Class के बाद तुलबा दोपहर के खाने के वक्फे में दौड़ते हुए क्लास से बाहर निकले। स्करी यानी दौड़कर जाना, दौड़ते हुए जाना। D. One should never humiliate the disabled people. माजूर लोगों की बेइज्जती नहीं करनी चाहिए, अपाहिज लोगों को जलील नहीं करना चाहिए। ह्यूमिलिएट यानी जलील करना, बेइज्जत करना, बेइज्जती करना। E. Nutan was envious of her sister who won the best singer award. Nutan को अपनी बहन से रश्क हुआ जिसने गुलो बेहतरीन गुलूकारा अवार्ड जीता। F. Corruption is a contemptible act. Corruption is a contemptible act. रिश्वतखोरी काबिल मजम्मत फ़ेल है। करप्शन काबिल मजम्मत फ़ेल है।
G. We are contemplating seriously about buying a new apartment. हम नया अपार्टमेंट खरीदने के बारे में संजीदगी से गौर कर रहे हैं। कंटेम्पलेटिंग मीन्स सोच रहे हैं। कंटेम्पलेटिंग मीन्स सोच रहे हैं, गौर कर रहे हैं, गौर फिक्र कर रहे हैं, सोच रहे हैं। H. I was startled. I was startled to see a snake in my room. कमरे में सांप देखकर मैं चौंक गया, हक्का बक्का रह गया। स्टार्टल्ड यानी हक्का बक्का, हैरान, हैरत ज़दा।